नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, वूट की सीरीज असुर तो आपने देखी ही होगी। ये सीरीज़ काफ़ी अच्छी थी, इसकी कहानी शुरू से ही बहुत ज़्यादा ग्रिपिंग थी, लेकिन इस कहानी में कुछ चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड भी थी। और जिस तरह से ये सीरीज़ ख़त्म हुई, कई सवाल हो सकता है कि आपके मन में भी हो, कुछ संदेह हो, या ये भी हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपको अच्छी नहीं लगी हो। तो इस सीरीज़ के एंडिंग में क्या ऐसी बात थी, उसको मैं यहाँ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले मेरी राय है कि आप इस सीरीज़ को ज़रूर देखें यदि आपने नहीं देखी है तो, क्योंकि इस वीडियो में जो भी बातें मैं करूंगा वो स्पॉइलर से भरी हुई है। दोस्तों, हम देखते हैं कि इस सीरीज़ में झूठ सच को लेकर के, सही गलत को लेकर के, सुर असुर को लेकर के कई तरह की चर्चाएं होती हैं, अलग-अलग तरह की बातें होती हैं, अलग-अलग तरह से इसको एक फ़िलॉसफी पेश की जाती है। जो गलत लोग हैं वो अपने नज़रिए से पेश करते हैं और जो सही लोग हैं उनका नज़रिया थोड़ा अलग होता है। तो क्या है झूठ और सच, क्या क्या वास्तव में इसकी कोई एक अलग परिभाषा है, या फिर हम ये देखते हैं कि जो सच और झूठ है या सही और गलत है वो सबके मन में है और वक्त के हिसाब से, परिस्थिति के हिसाब से और किस तरह का चयन कोई भी व्यक्ति करता है या किस तरह का चयन करने के लिए मजबूर होता है, इस पर यह निर्भर करता है कि सही क्या था और गलत क्या था। जो शुभ है, हम देखते हैं कि बहुत ही इंटेलिजेंट बालक है और वो अपने पिता का प्यार कभी नहीं पाता। उसके पिता से हमेशा उसको तिरस्कार ही मिलता है और इस तिरस्कार के कारण उसके मन में एक कुंठा जन्म ले लेती है जो कि बाद में क्रोध में तब्दील हो जाती है और इसी क्रोध में आकर के वो अपने पिता का कत्ल कर देता है। जब सीबीआई इसकी जांच करती है, जो धनंजय है यानी अरशद वारसी, अरशद वारसी करते क्या है कि शुभ को जेल भेज देते हैं, जबकि उसकी उम्र जेल जाने की नहीं थी, वो नाबालिग था और उसे बाल सुधार गृह भेजा जाना चाहिए था। लेकिन शुभ को जेल भेजने के लिए जो धनंजय हैं वो कुछ गलत काम भी करते हैं, वो कुछ गलत तरीके से सबूत इकट्ठा करते हैं। जेल जाने के बाद शुभ के मन में जो बुराई है वो और भी गहरी हो जाती है, वहाँ कुछ और लोगों से वो मिलता है। लेकिन शुभ जो है वो बहुत इंटेलिजेंट है, अपनी बात अच्छे तरीके से रखना जानता है, उसको बोलने की कला उसकी बहुत अच्छी है और जो पौराणिक कथाएं हैं उसके माध्यम से वो अपनी एक फ़िलॉसफी पेश कर पाता है। इन सब वजहों से होता यह है कि शुभ के कुछ अनुयायी जेल में ही बन जाते हैं। शुभ बार बार ये साबित करने की कोशिश करता है कि अगर वो ऐसा है तो उसके पीछे भी कुछ लोग हैं जो कुछ वजह हैं और पूरी दुनिया चूँकि गलत है, उसकी नज़र उसके नज़र में पूरी दुनिया जो है गलत है, स्वार्थी है और इसको साबित करने के लिए वो तरह तरह की बातें भी करता है। और आखिरी के एपिसोड में हम बिल्कुल देखते हैं कि वो एक गैस चैम्बर में तीन लोगों को बंद कर देता है। गैस वहाँ धीरे धीरे ख़त्म हो रही है और जो तीन लोग हैं वो आपस में झगड़ते हैं, यहाँ तक कि एक दूसरे को मार डालने के बारे में भी बात करते हैं। इससे उसकी राय और भी पुख्ता हो जाती है कि देखिए, बुराई सबके अंदर है, केवल उसको जगाने की देर है, या फिर यदि आपको अपने ऊपर पड़े अपने तो आप बुरे बनने से भी हिचकते नहीं हैं। लेकिन धनंजय जो है और जो निखिल है, इन दोनों के कैरेक्टर ने बहुत ज़्यादा ये साबित करने की कोशिश की कि बुराई कितनी भी बड़ी हो वो अच्छाई से छोटी ही होती है, और सुरत्व कितना भी बड़ा हो वो सुरत्व से छोटा होता है। इन तीन लोगों को बचाने के लिए धनंजय अपने जान की बाजी लगा देते हैं। वो जानते हैं कि उनकी मौत हो सकती है, लेकिन फिर भी वो उनको बचाने की कोशिश करते हैं। और निखिल तो एक कदम और आगे निकल जाते हैं, वो अपनी बेटी का बलिदान दे देते हैं इन तीन लोगों को बचाने के लिए, और ये साबित कर देते हैं कि अच्छाई हमेशा से रही है और हमेशा से अच्छाई की ही विजय होगी। दोस्तों, इस सीरीज़ को देखने के बाद हमें यह भी पता चलता है कि इसका दूसरा सीजन भी आएगा। देखिए कि शुरू में जिन दो लोगों पर शक था कि ये शुभ हो सकते हैं, वो पकड़ लिए जाते हैं और फिर सीबीआई भी ये मान लेती है कि उन्होंने शुभ को पकड़ लिया है। एक तो वो था जो जिसने निखिल को कैप्चर करके रखा हुआ था, और दूसरा वो जो जेल में प्रवचन देने के लिए आता था, और बाद में सुई पूरी आकर के टिक जाती है जो जेल में प्रवचन देने के लिए आता है, और उसे ही शुभ मान लिया जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि वो शुभ नहीं था, शुभ था रसूल जो कि सीबीआई में ही बैठा था, और शुभ ने हार नहीं मानी है। जो शारिब हाशमी है यानी कि लोलार्क, उनकी हत्या करके शुभ ने ये ये जता दिया है कि वो हार नहीं मानेगा, वो अपनी लड़ाई जो भी उसकी तथाकथित लड़ाई है उसको वो लड़ता रहेगा। और इस लड़ाई में अब बहुत सारे लोग उसके साथ हैं। हमने देखा कि उसकी एक पूरी टीम बनी हुई है, एक अनुयायी है बहुत सारे उसके, और उसके अनुयायी उसके इशारे पे कुछ भी करने को तैयार हैं। जैसा कि हमने देखा कि जब गैस चैम्बर से वो बाहर निकलती है वो जर्नलिस्ट महिला, तो वो एक दूसरे व्यक्ति का कत्ल कर देती है, या कि निखिल की बच्ची की देखभाल जो कर रही होती है महिला, वो उसे जहर दे करके मार देती है। तो ये तय है कि दूसरे सीज़न में ये जो सही गलत की लड़ाई है, सुर असुर की लड़ाई, वो काफ़ी बड़ी हो, होने वाली है, बड़े पैमाने पे होने वाली है, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होने वाले हैं। हमने ये भी देखा जो अरशद वारसी हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाता है और उनके खिलाफ जांच बिठा दी जाती है, और निखिल जो है वो अरशद वारसी को इस सारे घटनाक्रम के लिए दोषी मानते हैं और ये भी मानते हैं कि उनकी बेटी की जान सिर्फ इसलिए गई क्योंकि धनंजय ने कभी एक गलती की थी। लेकिन धनंजय का भी अपना एक पक्ष है, तो अब ये हो सकता है कि धनंजय अपने आप को पीड़ित या प्रताड़ित महसूस करें, और ये भी हो सकता है कि अगले सीजन में आपको निखिल वर्सेस धनंजय का एक अलग ही लेवल देखने को मिले।
इसके अलावा दोस्तों देखिए कि शारिब हाशमी मर चुके हैं और जो नुसरत है, नुसरत प्रमोट हो चुकी हैं, तो हमें यह भी देखने को मिल सकता है कि सीबीआई की टीम जो है उसमें कुछ नए कलाकार इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं। हालांकि इस सीरीज़ के बारे में अभी कोई घोषणा नहीं है, इसके दूसरे सीज़न के बारे में कोई भी बातचीत नहीं है, लेकिन जो सीरीज़ को देखने के बाद मुझे समझ में आया तो ये कि इसका दूसरा सीज़न भी आएगा और हो सकता है कि थोड़े बड़े पैमाने पर आए। तो दोस्तों असुर के बारे में आज इतनी ही चर्चा, आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज़, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोज़, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सब्सक्राइब अभी अभी किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी दबाइएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।